तो देखे राहत जरूर अर्विन केजरिवाल को मिल गई है सुप्रीम कोर्ट से पीमेले केस में एडी वाले मामले में लेकिन रहना अभी तिहार जेल में ही होगा चुकि CBI की कस्टडी में फिलाल अर्विन केजरिवाल है और 25 जुलाई तक उनकी जो रिमांड है वो बढ़ा दी गई जल्दी से बापको कुछ बड़ी बाते बता देते हैं कि आखिर पूरा मामला भै क्या और राहत अर्विन केजरिवाल के लिए फौरी राहत किस तरह से है पूरी राहत आखिर क्यो नहीं है केज विवाल को देखे सुप्रीम कोट से मिल गई राहत चार्टशीट के साथ पेश किये गए सबूतों में क्या है चार्टशीट भी एक पेश की गई एडी की टीम की और से और उस चार्टशीट में क्या है आप जानिए चार्टशीट के पेश नमबर 157 पर एडी ने सबूत पेश किये गए हैं और चुनावों का जिस्तरा का आरो पहले से ही लगाती आई है एडी उसका भी जिकर गया है उसको लेकर भी बता जा रहा है कि सबूत पेश किये गाए है और चलिए मेरे साथ हमारे रिपोर्टर्स भी जुड़ेंगे उनके पास भी मैं जाऊंगी लेकिन कुछ और बड़ी बाते आपको बता देते हैं गिरफतारी पर हाई कोट ने क्या कहा था गिरफतारी पर हाई कोट ने कहा था कि इसमें कोई अवैदता नहीं है जाँच में शामिल होने से बार-बार इंकार करने के बाद अरविंद केजरिवाल को गिरफतार किया गया था चुकि एडी के पास कोई विकल्प नहीं था गिरफतारी पर हाई कोट में एडी की टीम की और से क्या कहा गया था साथी साथ एडी ने जो नई चार्ट शीट फाइल की है उस चार्ट शीट में क्या है कौन-कौन से सबूत है किन-किन बातों का जिकर है ये से पहले हमने आपको ग्राफिक्स के जरीए बताया और हाई कोट में गिरफतारी पर क्या का गया आई डी की टीम की और से ये भी हम आपको ग्राफिक्स के जरीए बता रहे हैं और जाधा लेटेस अपडेट इस पर में जौन लेती हूँ मेरे साथ हमारे तीन रिपोर्टर जुर गए हैं मेरे साथ दिली से शुभराना जुर गई हैं मेहंदी गर्ग भी मेरे साथ हैं इसके राबा मेरे साथ आयूश भी जुर गए हैं हमारे संबादाता सबसे पहले आयूश के पास विसले में जाती हूँ चुकि आयूश सुप्रीम कोर्ट से तो राहत मिल गई आज हालांकि भार नहीं आ रहे हैं जेल में ही रहना होगा लेकिन जो रूटीन प्रोसेस सी बी आई की चुकि कस्तिडी में है 25 जुलाई तक क्या जेल में ही रहना होगा चुकि रिमान बढ़ा दी गई है आयूश जी देखे अरविंद केजरिवाल को जो आज सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है इसको हम इस एक्जामपल से समझ सकते हैं कि एक दर्वाजा है उस दर्वाजे पे कुंडी लगी हुई है और कुंडी के बाहर ताला लगा हुआ है यारी ताला तो अरविंद केजरिवाल के लिए खुल गया लेकिन वो कुंडी नहीं खुल पाई है और यारी वो दर्वाजा अब पूरी तरह के से खुल नहीं पाएगा अरविंद केजरिवाल को अभी लंबे समय तक तिहाड जेल में ही रहना होगा इसके पीछे अकारण ये है कि E.D. की तरफ से जो जुडिशल केजरिवाल को बेजा हुआ था उससे तो जमान तो ने सुप्रीम कोट ने दे दी लेकिन दूसरी ओर जो C.B.I. ने अरविंद केजरिवाल की उपर शिकंजा कसा हुआ है उससे अरविंद केजरिवाल को अब राहत मिले के असार नजर नहीं आ रहे क्योंकि जब राउजवेन्य कोट पे इस पूरे मामले में सुनवाई हुई है तो राउजवेन्य कोट ने अरविंद केजरिवाल की C.B.I. कस्टेडी बढ़ा दी है और जब तक अरविंद केजरिवाल को C.B.I. कस्टेडी से रहत नहीं मिल जाती तब तक के लिए उनको तिहार जेल में इसी प्रकार से नयाई खिरासत में रहना पड़ेगा जी चीक है आउंगी आपके पास बने रही है आप शुब राना के पास में चली जाती हूँ शुब मेंदी गर्ग मेरे साथ है शुब नहीं हमारे साथ मेंदी आज सुप्रीम कोट ने जिस तरह से अरविंद केजरिवाल को राहत दी उसके बाद पहले आम आदमी आती है प्रेस कॉंफरेंस करने के लिए आम आदमी पार्टी और का ये जाता है कि सत्य परिशान जरूर हो सकता है लेकिन पराजित नहीं वहीं दूसरी और ठीक आम आदमी पार्टी की पीसे के बाद बीजेपी की और से भी प्रेस कॉंफरेंस की जाती है जहाम आदमी पार्टी से बड़ी जीत बता रही है बीजेपी कह रही है कि कोई जीत नहीं है ये राजनीती क्या और ज़्यादा तेज हो गई है इस पर बिल्कुल अंजली देखे सियासत जो है वो लगतार गर्मा गई है क्योंकि जिस तरीके से जो ये अंतरें बेल दी गई है उसके बाद से भाटी जनता पार्टी लगतार ये आरोप लगा रही है कि ये कोई जीत नहीं है क्योंकि जो याचिका अर्विन केजिवाल की तरफ से जारी की गई थी उसमें ये कहा गया था कि जो उनकी गिरफतारी है उसको अवेद जारी किया जाए या अवेद बताया जाए लेकिन सुप्रीम कोट ने उस गिरफतारी को अवेद ना बताते हुए एक बड़ी बेंच को ये जो पूरा मामला है वो भेजा है तो ऐसे में BJP क कि जो सांसद है बांसुरी स्वाराज उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस करकर ये साफ कर दिया है कि ये कोई जीत रही है और लगतार जिस तरीके से भारती जनरता पार्टी आक्रामक है तो अर्विन केजरिवाल के रेजिगनेशन की स्तीफे के जो मांग है वो पहले भी की जा रह कि दिल्ली की जनरता जानती है कि किस तरीके से चोरी की गई है किस तरीके से पूरे मामले में आम आद्मी पाटी ने गोटाला किया है और दिल्ली की जनरता के साथ विश्वास गात किया है तो ऐसे में अर्विंद केजरिवाल को इस्तीफा देना चुई है माफ के जगा और इस्तीफा देने के बाद ये जो पूरा मामला है जो उन्हें जमानत दे दी गई है उसमें कोई जीत उनकी नहीं है क्योंकि विरेंदर सचदेवा ने ये भी कहा है इस पूरे मामले में कि जमानत मिल जाने से ये सपश्ट नहीं हो जाता कि अरविंद केजरिवाल बेगुना है या दोशी नहीं है तो सियासत लगतार गर्मा रही है पहले भी आमाद मी पाटी जो आकरमंड बीज़ेपी पर करती थी कि ये बीज़ेपी का पूरा शड्यांत्र है उसमें भी बीज़ेपी की तरफ से साफ तौर पर ये कहा ग्या है कि ये जो पूरा मामला है वो न्यायप गोटाले किये हैं साथ यस तरीके से आज जो प्रदर्शन बिजली को लेकर हुआ तो विरेंदर सच्देवा जो बीज़पी अद्यक्ष है उनका ये भी कहना है कि शराब नीती गोटाले के बाद अब केजरिवाल सरकार जो है वो बिजली गोटाले में भी पस्ति हुए लिख बिजली गोटाले कारों भी बीज़े पी आँमाद मी पार्टी पर लगा रही है और किस तरह के रियक्शन्स शुब शुब आवाज आ रही है आपको मेरी श़यद मेरी आवाज नहीं पहुंस रही है शुब तरह शुब देखे जिस तरीके से चलिए ठीके मैं आयूश के पास जाती हूँ इंगर फिर से आयूश CBI वाले केस में जो नियाई खिरासत है वो 25 तारीख तक बढ़ा दी गई है लेकिन क्या सतरहा तारीख का इंतजार करना होगा चुकी से पहले जानकारी ये मिली थी कि 17 तारीख को CBI वाले केस में दिली हाई कोट में सुनवाई होनी है जी देखिए जो नियाई खिरासत बढ़ाई गई है वो राउजविन्यू कोट के दवारा बढ़ाई गई अब जब हाई कोट में इस पूरे मामले की सुनवाई होगी वो इस बात पर होगी कि अरविन्द केजरिवाल को CBI ने जिस प्रकार से कस्टडी वे लिया हुआ है चुडिशन कस्टडी वे भेजा हुआ है वो नियाई संगत है या नहीं और अगर वो नियाई संगत नहीं है तो उस पर जल से जल अरविन्द केजरिवाल को बेल दी जाए हाला कि हाई कोट अगर बेल दे भी देता है अरविन्द केजरिवाल को अगर हम इस चीज़ को मान लेकि 17 तारिक को हाई कोट अरविन्द केजरिवाल को बेल दे देगा उस कि जमानत भी होगी और एक्विटल भी होगा क्योंकि ये मामले ED, CBI, IT के नहीं है ये मामला बीजेपी के दृष्टिकोंड रखा है और वो दृष्टिकोंड है कि पॉलिटिकली हम नहीं लड़ेंगे हम इन को फ्रंट बना करके लड़ेंगे हैंवन सोरन को पांच महीने रख एक युवान अदिवासी नेता को चुनाओ से दूर रखा हाइकोट ने क्या कहा उसको पढ़ने की जरुवत कौन पढ़एगा ED, IT, CBI नहीं सत्ता सिर्ष के दो लोग ये उनकी कारिश्यली का परिनाम है कि आपने ये तै कर लिया है कि विपक्ष के नेता जिन से हम